जय हिंद दोस्तों, Vanshika all job Hindi channel में स्वागत है। दोस्तों एक और वैकेंसी निकली हुई है, तो आप लोग को बता देते हैं, मौसम ख़राब होने के कारण आप लोग को फेस वीडियो नहीं बना पाया हूँ, तो शॉर्ट नोटिस आया हुआ है। तो ये सरकारी जॉब से रिलेटेड है, जो कि Indo Tibet border police force में ये वैकेंसी निकला हुआ है। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, शॉर्ट नोटिस आया हुआ है। तो शॉर्ट नोटिस में क्या है आप लोग को दिखा देता हूँ, बता भी देता हूँ। तो दोस्तों आप लोग को दिखा रहे हैं, Indo Tibetan border police force में वैकेंसी निकली हुई है, जो कि minister of home affairs government आपके इंडिया के थ्रू ये वैकेंसी निकली हुई है। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं, Indo Tibetan border police force invite online application, यानी आप लोग का ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। आ, कौन लोग इस इसके लिए एलिजिबल है, तो male candidate, male India citizen candidate आवेदन कर सकते हैं, यानी ओनली मेल की वैकेंसी निकली हुई है, पुरुष की वैकेंसी निकली हुई है। तो आप लोग को बता दें दोस्तों, including subject of Nepal Nepal and Bhutan to fill up vacancy constable pioneer group C की वैकेंसी निकली हुई है। दोस्तों आप लोग को बता दें, Indo Tibetan border police force में जो कि ग्रुप सी की वैकेंसी निकली हुई है, कांस्टेबल पायनियर ग्रुप सी की वैकेंसी निकली हुई है। तो आप लोग को पे स्केल, यानी आप लोग को जो सैलरी मिलेगा दोस्तों, पे स्केल लेवल तीन की सैलरी आप लोग को मिलेगा, यानी इन द पे मैट्रिक आप लोग को इक्कीस हज़ार सात सौ रुपया, इक्कीस हज़ार सात सौ रुपया से उनहत्तर हज़ार सौ रुपया आप लोग को मिलेगा। दोस्तों आप लोग को ये भी बता दें, name of the post constable pioneer, constable carpenter, constable carpenter में आप लोग का छप्पन पोस्ट है, का कांस्टेबल मेसन में इकतीस पोस्ट है, कांस्टेबल प्लम्बर में इक्कीस पोस्ट है। जनरल का दोस्तों बता देते हैं, कारपेंटर में उनतीस है और मेसन में सत्रह है, प्लम्बर में बारह है, एसी में सात है, एसी में कारपेंटर का सात है, मेसन का चार है और प्लम्बर का दो है। एसटी में कारपेंटर का आठ है, मेसन का चार है, प्लम्बर का तीन है। ओबीसी में कारपेंटर का छः है, मेसन का तीन है, और प्लम्बर का दो है। और दोस्तों बता देते हैं कारपेंटर में ई डब्ल्यू एस का छः, मेसन में तीन, प्लम्बर में दो। टोटल वैकेंसी का कांस्टेबल कारपेंटर में छप्पन है और कांस्टेबल मेसन में इकतीस है, कांस्टेबल प्लम्बर में इक्कीस है। टोटल वैकेंसी जो है दोस्तों 108 वैकेंसी निकली हुई है। और दोस्तों एलिजिबिलिटी बता दें, एज लिमिट क्या है, तो 18 से तेईस वर्ष के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। जनरल 18 से 23 वर्ष, ओबीसी 18 से 26 वर्ष, एससी एसटी 18 से 28 वर्ष। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो दसवीं पास होना चाहिए। और दोस्तों आप लोग को बता दें one year certificate course industrial training institute of trade a mason and carpenter and plumber. दोस्तों आप लोग को बता देते हैं एक साल का आईटीआई भी होना चाहिए प्लम्बर से, कारपेंटर से, मेसन से, तभी आप लोग इस फार्म को भर सकते हैं। फार्म का फार्म ऑनलाइन उन्नीस आठ दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो जाएगा। डेट पोस्टेड भी हो सकता है, आगे पीछे हो सकता है, लेकिन जहाँ तक उम्मीद है शॉर्ट नोटिस जो आया है वह आया हुआ है उन्नीस आठ दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो जाएगा। फार्म का लास्ट डेट जो है सत्रह नौ दो हज़ार बाईस है। और दोस्तों बता देते हैं वैकेंसी जो टोटल 108 वैकेंसी आई हुई है, तो वैकेंसियाँ बढ़ सकती है, घट नहीं सकती है, क्योंकि तिब्बत ग्रुप सी का जो वैकेंसी आया था 2017 में आया था, तो 2017 में सीटें बढ़ी हुई थी, तो 2022 में भी सीटें बढ़ सकती है। तो दोस्तों जैसे ही ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा, फुल नोटिस आ जाएगा, तुरंत आप लोग को वीडियो प्रोवाइड करेंगे। तो Vanshika all job Hindi channel को सब्सक्राइब करिए, जैसे ही कोई वैकेंसी निकलती है तुरंत इस चैनल के माध्यम से पता चलता है। धन्यवाद।